प्राचीन काल के साथ सबसे बड़े श्राप जिसने सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग को पूरी तरह बदलकर रख दिया था। आखिर किसको और क्यों मिले थे ये 7 सबसे बड़े श्राप? किसने दिए इतने भयंकर श्राप? शायद आप सोच रहे होंगे किसी ऋषि ने दिए होंगे। जी नहीं, यहाँ बात सिर्फ किसी ऋषि मुनि तक सीमित नहीं है। चलिए आपको विस्तार से बताते हैं। हमारे पौराणिक ग्रंथों में अनेक श्रापों का वर्णन मिलता है। दोस्तों, क्या आप किसी श्राप के बारे में जानते हैं? यदि किसी भयंकर श्राप के बारे में जानते हैं तो हमें जरूर बताएं। पौराणिक काल में एक ऐसा भी श्राप था जो बेहद ही खतरनाक था, जिन्होंने देवताओं को विवश कर दिया था। एक ऐसा भी श्राप था जिसने भगवान विष्णु को मानव अवतार लेने के लिए मजबूर कर दिया था। एक ऐसा भी श्राप था जिसने द्वापर युग, सतयुग, त्रेतायुग और यहाँ तक कि कलियुग को भी बदलकर रख दिया था। आज जानते हैं 7 सबसे खतरनाक श्रापों के बारे में और ये भी जानेंगे ये सभी श्राप क्यों दिए गए, आखिर इसके पीछे क्या कारण जुड़े हुए थे। इस सूची में नंबर 7 पर जो श्राप आता है वह था देवी तुलसी द्वारा भगवान विष्णु को दिया गया श्राप। शिव पुराण के रुद्र संहिता युद्ध खंड अध्याय 6 के अनुसार ब्राह्मण वेश धारण कर शंखचूड़ से उसका कवच वापस लेने के उपरांत भगवान विष्णु शंखचूड़ का वेश धारण करके तुलसी के महल में पहुंचे। तुलसी ने भगवान रूप में आए पति का पूजन किया और बहुत सी बातें उन्हें बताई और उनके साथ रमन भी किया। जब उन्हें संदेह उत्पन्न हुआ तब उन्होंने पूछा, दुष्ट मुझे शीघ्र बता दे, तू किसकी माया से उद्योग हो रहा है और क्यों मेरा उपयोग कर रहा है? आखिर क्यों तूने मेरी पवित्रता और सत्यवती को नष्ट कर दिया? ऐसे वचन सुनते ही भगवान विष्णु उसी समय अपने वेश में आ गए। तब माता तुलसी ने उन्हें श्राप दिया, है विष्णु, तुम मन से बहुत ही पत्थर दिलवाले और साथ ही कठोर हो। मेरे पति धर्म को तुमने भंग किया है, इसीलिए मैं तुम्हें श्राप देती हूँ कि तुम जल्द ही पाषाण स्वरूप के हो जाओ। और उसी समय भगवान विष्णु शालिग्राम शिला में परिवर्तित हो गए। तभी से कहा जाता है कि माता तुलसी के ही श्राप के कारण भगवान विष्णु को शालिग्राम रूप में भी पूजा जाता है और उन्हें तुलसी अति प्रिय है। अब बात करते हैं छठे स्थान आने वाले श्राप की। वह था सबसे बड़ा श्राप जो स्वयं गांधारी का ही श्राप था, जो उन्होंने स्वयं भगवान श्री कृष्ण को दिया। अपने सभी पुत्रों को मृत देखकर गांधारी विवेक शक्ति को खो बैठी और क्रोध में उस समय गांधारी ने सारा दोष श्री कृष्ण के माथे पर ही मार दिया। गांधारी ने कहा, हे मधुसूदन, तुम शक्तिशाली थे, दोनों पक्षों में अपनी बात मनवाने का सामर्थ्य तुम में मौजूद था। ये सब जानकर भी तुमने जानबूझकर इस वंश का विनाश होने दिया, ये तुम्हारा महान दोष है, अंततः तुम इसका फल प्राप्त करोगे। हे केशव, मैंने पति की कृपा से जो भी तप प्राप्त किया है, उस दुर्बल तपोबल से तुम्हें श्राप देती हूँ कि आज से 36 वर्ष बाद तुम और तुम्हारे वंश के सभी लोग, तुम्हारे रिश्तेदार, तुम्हारे सेनापति, तुम्हारी पूरी की पूरी सेना सब के सब आपस में लड़कर मर जाएंगे। तुम सबसे अपरिचित और लोगों की आंखों से ओझल होकर, और उसी बीच तुम्हारी भी मृत्यु ऐसे ही अकेलेपन में होगी।
और आगे चलकर mahabharat के 36 वर्ष बाद यही हुआ। द्वारका समुद्र में विलुप्त हो गई, यादव वंश का विनाश हो गया और भगवान श्री कृष्ण की भी मृत्यु हो गई। अब बात करते हैं पांचवें स्थान पर दक्ष प्रजापति द्वारा नारद मुनि को मिला हुआ श्राप। भागवत पुराण के छठे स्कंद के अनुसार एक समय तो दक्ष प्रजापति को आशंका होने लगी थी कि उनके पुत्रों का अनिष्ट होने वाला है, क्योंकि नारद जी समय समय में उनके पुत्रों से मिलने आते रहते थे। तो उन्हें लगा कि नारद जी ने मेरे पुत्रों को चौपट कर दिया है और उन्हें अपने पुत्रों के कर्तव्य न निभाने में बड़ा ही शोक हो रहा था। वे आवेश में भरकर नारद जी से बोले, हे दुष्ट, तुमने जुठमुठ साधुओं का भेष बना रखा है और हमारे भोले भाले बालकों को तुम गलत दीक्षाओं का मार्ग दिखाकर तुमने हमारा बड़ा अपकार किया है। पाप के चलते तुमने उनके दोनों लोकों का सुख चौपट कर दिया है। तुम इस प्रकार बच्चों की बुद्धि बागड़ते फिरते हो। मैं जानता हूँ कि भगवान के पार्षद सदा सर्वदा दुखी प्राणियों पर दया करने के लिए प्रयास करते रहते हैं, परंतु तुमने प्रेम भाव का विनाश करने वाले अपने आप को बना लिया है। इसीलिए हे नारद, मैं तुम्हें मृत्युलोक और मनुष्य लोक में जन्म लेने के लिए श्राप दे रहा हूँ। तुम कभी भी एक जगह नहीं ठहर पाओगे, तुम हमेशा इधर उधर भटकते रहोगे और तुम्हें कभी भी सुख की प्राप्ति नहीं होगी। देवर्षि नारद ने इसे हंसते हंसते ग्रहण कर लिया। तभी से लेकर आज तक देवर्षि नारद हर जगह समय रहते पहुंच जाते हैं, चाहे वो कोई सुख का कार्य हो या दुख का कार्य। चौथे स्थान पर है वैकुंठ के द्वारपाल जय और विजय को मिला हुआ श्राप। एक बार भगवान brahma के मानस पुत्र सनकादि ऋषि वैकुंठ धाम पहुंचे। उन्हें साधारण बालक समझकर जय और विजय ने उन्हें भीतर जाने से रोक दिया। इस पर वे क्रोधित हो उठे और द्वारपालों को श्राप देते हुए बोले कि विष्णु के चरण को रजोगुण और तमोगुण से रहित तुम दोनों इनके समीप निवास करने योग्य नहीं हो, इसीलिए तुम शीघ्र यहाँ से पापमय असुर योनि में जाओगे। जब उन्होंने इसके लिए क्षमायाचना की तब उन्होंने इसके लिए उन्हें एक उपाय भी बताया कि जल्द ही तीनों जन्म में तुम्हें श्राप भोगने को मिलेगा और तुम बार बार राक्षस योनि में जन्म लेते रहोगे, लेकिन इसके लिए स्वयं भगवान विष्णु द्वारा ही तुम्हारा बार बार मृत्युलोक पहुंचना होगा, जिसकी वजह से तीसरी बार जब तुम मरोगे तो अपने आप ही वैकुंठ धाम में वापस आ जाओगे। इसीलिए कहते हैं सर्वप्रथम वो हिरण्याक्ष और हिरण्यकश्यप बने, फिर उन्होंने रावण और कुंभकर्ण के रूप में जन्म लिया और उसके बाद द्वापर युग में शिशुपाल और दंतवक्र रूप में जन्म लिया। अगर ये श्राप ना होता तो रामायण और mahabharat की रूपरेखा कुछ और ही होती। अब बात करते हैं तीसरे नंबर पर मौजूद सबसे बड़ा श्राप जो स्वयं राजा परीक्षित को मिला था। एक बार राजा परीक्षित वन में शिकार खेलने गए हुए थे। वहां उन्होंने बाण चलाकर एक हिंसक पशु को मार डाला और तुरंत ही वन में उसका पीछा किया। उसे ढूंढते ढूंढते परीक्षित बहुत थक गए थे और इसी प्रयास में राजा ने ऋषि मुनि क्षामीक्ष को देखा। परीक्षित ने उनसे मृग का पता पूछा, परंतु वह मुनि उस समय मौनव्रत के पालन में बहुत ही लीन बैठे हुए थे। उनके पूछने पर भी महर्षि तकीन भी कुछ ना बोले। इससे परीक्षित को अत्याधिक क्रोध आ गया। उन्होंने धनुष की नोक से पृथ्वी पर पड़े एक मृत सर्प को उठाकर महर्षि के कंधे पर डाल दिया, लेकिन उसके बाद भी वो ऋषि मुनि कुछ नहीं बोले। जब राजा परीक्षित ने ये सब देखा तो वो भूख प्यास से व्याकुल होकर वापस अपनी राजधानी लौट आए। जिस ऋषि का स्वयं राजा परीक्षित ने अपमान किया था उन्हीं के पुत्र महर्षि संगी थे और वो महान तेजस्वी थे। संगी को जब पता चला कि स्वयं राजा परीक्षित ने उनके पिता का तिरस्कार किया है, ये बात सुनकर उन्हें बहुत ही क्रोध आया। तब उन्होंने उन्हें श्राप की, राजा परीक्षित जिस तरह से तुमने मेरे पिता के ऊपर एक मृत सर्प डाला उसी प्रकार एक जहरीला विषधर सर्प तुम्हें अवश्य ही काटेगा। आप यकीन नहीं मानेंगे दोस्तों, वो खास तौर पर जो सर्प था जिसने राजा परीक्षित को काटकर मार डाला था वो कोई और नहीं, वो वही तक्षक नाग था जो खांडव प्रस्थ में अर्जुन से युद्ध कर रहा था और उसने ये श्राप अर्जुन को दिया था कि आगे चलकर मेरा वंश या मैं तुम्हारे वंश को काटूंगा और पांडवों का विनाश कर दूंगा, और आगे चलकर ऐसा ही हुआ। अब बात करते हैं दूसरे नंबर पर मौजूद सबसे खतरनाक श्राप, वो स्वयं राजा पांडु को मिला था। एक बार राजा पांडु वन में विहार कर रहे थे। उन्होंने मृगों के युगपकी को देखा जो मृगी के साथ प्रेम कर रहे थे। उसे देखते ही राजा पांडु ने तीखे बाणों द्वारा मृगी और मृग को बींध डाला और उस मृग के रूप में महातेजस्वी ऋषि के पुत्र थे और उसी समय बाण लगते ही वो मृगी के साथ मनुष्य रूप में पृथ्वी पर गिर पड़े। उसी समय उस ऋषि मुनि ने राजा पांडु ये श्राप देते हुए कहा, तुम भी जब स्वयं कामवासना से सर्वदा मोहित होकर अपनी प्यारी पत्नी के साथ समागम करने लगोगे तब मेरी ही अवस्था में ही यमलोक सिधार जाओगे। और आगे चलकर यही श्राप सच हुआ। राजा पांडु की मृत्यु कारण भी यही श्राप बना और हस्तिनापुर राज्य का भविष्य भी बदल गया। अगर ये श्राप ना मिला होता तो पांडु ही राजा बने रहते और दुर्योधन के मन में राजा बनने की इच्छा इतनी तीव्र ना होती और हो सकता है कि mahabharat का वो युद्ध कभी होता ही नहीं। अब बात करते हैं पहले और खतरनाक श्राप की जो स्वयं महर्षि कश्यप ने श्राप दिया था, वो भी भगवान शिव को। brahma वैभव पुराण के गणपति खंड के अनुसार एक समय की बात है, भगवान शंकर ने माली और सुमाली को मारने वाले सूर्य पर बड़े क्रोध के साथ त्रिशूल का प्रहार किया। त्रिशूल की चोट से सूर्य की चेतना नष्ट हो गई। जब कश्यप जी ने देखा कि मेरा पुत्र चेतनाहीन हो गया है, तब भगवान शिव को श्राप देते हुए बोला, जिस तरह आज तुम्हारे त्रिशूल से मेरे पुत्र का वक्षस्थल विहीन हो गया है, उसी तरह तुम्हारे पुत्र का मस्तक एक दिन कट जाएगा और वो स्वयं तुम ही काटोगे। और आगे चलकर ऐसा ही हुआ। जब भगवान गणेश का जन्म हुआ तब उसके उपरांत माता पार्वती ने उन्हें एक द्वारपाल की भांति ही वहां पर उपयोग में लाया, जहां पर उन्होंने भगवान शिव को कक्ष में प्रवेश करने से मना किया, जिसके चलते क्रोध में भगवान शिव ने अपने त्रिशूल से भगवान गणेश का मस्तक धड़ से अलग कर दिया। तो यही थे 7 सबसे भयंकर श्राप जो हमारे प्राचीन ग्रंथों में बताए गए हैं। वैसे तो हमारे ग्रंथों में और भी कई ऐसे श्राप बताए गए हैं जिन्हें हम आपको बताते रहेंगे। ऐसी रोचक बातें जानने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।